जय हिंद दोस्तों, शैलेश टेक क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आप लोग का पसंदीदा व बेस्ट क्लासेस लेके आ चुका हूं DRDO Ceptam-10 ITI technician part 8 trade theory का आ गया सिलेक्शन वाला वीडियो। Nimi Parttern के बेस्ट क्वेश्चन आपके लिए एवरी डे रोज सुबह सात बजे पच्चीस क्वेश्चन दस मिनट और 100% सिलेक्शन के लिए सारे क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है Nimi Parttern के वो सारे चलाए जाते हैं। तो आप लोग हर एक वीडियो को देखिए, हर वीडियो में आपको 25 क्वेश्चन मिलेगा जो कि काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए, चाहे वो इसरो हो, DRDO हो, रेलवे मेट्रो हो, सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चाहे एनुअल एग्जाम है। तो आप लोग एक भी मिस मत करें, हर एक सीरीज को प्रैक्टिस करें, 25 क्वेश्चन आपको मिल जाता है और आपका प्रिपरेशन बेस्ट हो जाएगा दोस्तों। तो आइए बिना विलंब के ले चलता हूं मैं क्वेश्चन की तरफ। आज का पहला क्वेश्चन है आपका, पहला क्वेश्चन आज का है, जंग और घर्षण के लिए कौन सी सीट धातु अत्यधिक प्रतिरोधी है? तो जंग व धातु के लिए सबसे ज़्यादा प्रतिरोधी कौन है? तो ऑप्शन ए में दे रखा है तांबा, ऑप्शन बी काला लोहा, उसके बाद से ऑप्शन सी मैं बता दूं तो ऑप्शन सी आपका इसमें है, यहाँ पे देख सकते हैं कि एल्युमिनियम और गैल्वेनाइज्ड आयरन यानी कि जस्ता लोहा। तो ऑप्शन सी है जो कि एल्युमिनियम जो कि है इसमें घर्षण और आपका इसमें जंगरोधी प्रतिरोधी होता है। उसके बाद से 177 का क्वेश्चन नंबर आ चुका है जो कि काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नियमित षष्ठभुज के फ्लैट से फ्लैट तक का साइज की गणना करने का सूत्र क्या होता है? तो इसका सूत्र मैं बता दूं तो रूट में थ्री ए होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। उसके बाद से 178 आ चुका है आपके सामने। सीट मेटल वर्क में स्टेक का क्या उपयोग है? तो सीट मेटल वर्क में स्टेक का क्या उपयोग होता है दोस्तों? तो इसमें आपका सपोर्टिंग पीस के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। उसके बाद से 179 आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ चुका है। शोल्डर की सामग्री यानी कि मटेरियल क्या है? तो शोल्डर की सामग्री या मटेरियल क्या है? तो 179 का आपका करेक्ट आंसर है जो कि प्योर मेटल एलॉय यानी कि सी करेक्ट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए 180 आ चुका है। स्टील की सोल्डरिंग के लिए किस फ्लक्स का उपयोग किया जाता है? तो स्टील की सोल्डरिंग के लिए दोस्तों इसमें अमोनिया क्लोराइड होता है, जो कि ऑप्शन ए नंबर इसका करेक्ट है, अमोनिया क्लोराइड। उसके बाद से 181 क्वेश्चन आ चुका है। ग्रोवर का उद्देश्य क्या है? तो ग्रोवर क्या क्या उद्देश्य है? तो इसमें ऑप्शन पहला दे रखा है सीम को रिलीज करना, सी वन को कंप्रेस करना, और ऑप्शन सी आपका दे रखा है यहाँ पे इसमें सिम को क्लोज और लॉक करने के लिए। तो 180 का करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा, जो कि इसका करेक्ट है। 182 नंबर का क्वेश्चन आ चुका है, रिवेट के निर्माण के लिए उपयोग की जाने वाली सामग्री क्या है? तो रिवेट के निर्माण के लिए जो सामग्री उपयोग होता है वह है आपका माइल्ड स्टील दोस्तों, यानी कि ऑप्शन डी इसका करेक्ट है। उसके बाद से 183 आपके लिए क्वेश्चन आ चुका है, एक रिवेट में एक्स के रूप में चिन्हित भाग को नाम बताइए। तो जो चिन्हित भाग है यानी कि इसका लेंथ पूछ रहा है 183 नंबर का आपका, तो चिन्हित भाग यहाँ पे देख सकते हैं जो कि लेंथ ये आपका यहाँ से यहाँ तक इसका क्या भाग है तो बताना है। तो इसमें बता दूं इसका यह बॉडी है जो कि यहाँ से यहाँ काउंट किया जाता है, जो ये यहाँ से और लेके यहाँ तक काउंट होता है। उसके बाद से 184 नंबर का क्वेश्चन आ चुका है, पिघला हुआ शोल्डर के साथ धातु के क्षेत्र को कवर करने वाला ऑपरेशन का नाम बताइए। तो 184 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, जो कि टीनिंग होता है, यानी कि टीनिंग ऑप्शन डी इसका करेक्ट है। उसके बाद एक 185 नंबर क्वेश्चन आपके लिए आ चुका है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो सारे एक क्वेश्चन दोस्तों नीमी पैटर्न के हैं, जो कि चाहे एनुअल एग्जाम हो, कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, 100% इन्हीं से बनते हैं। तो आप लोग हर एक सीरीज को देख के 100% आपका प्रिपरेशन कंप्लीट होगा। भारी संरचनात्मक कार्य में किस रिवेट का उपयोग किया जाता है? तो भारी संरचना यानी कि हैवी ड्यूटी के लिए इसमें पेन हेड रिवेट का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट है। उसके बाद से 186 आ चुका है, स्नैप हेड रिवेट का सपोर्ट करने वाला टूल का नाम क्या है? तो स्नैप हेड को सपोर्ट करने के लिए जो टूल प्रयोग होता है वह है आपका dolly. Dolly option number A correct है। उसके बाद से 187 का आ चुका है दोस्तों, काफ़ी बेस्ट इंपॉर्टेंट, दिखाए गए रिवेटिंग दोष का नाम बताइए। तो इसमें जो दोष है उस कौन सा दोष है, तो ऑप्शन इसका करेक्ट मैं बता दूं तो वह है आपका option number C, rivet head not centre with the shank, यानी रिवेट का सिरा सेंक के साथ केंद्रित नहीं है। ऑप्शन सी करेक्ट है। उसके बाद से 180 का क्वेश्चन आ चुका है। 188 सीट मेटल में किस उपकरण का उपयोग एक बड़े व्यास का एक सर्कल या चाप बनाने के लिए किया जाता है? तो यह बहुत ही हर एक एग्जाम में मोस्ट इम्पोर्टेंट, इसको स्टार कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि हर एक एग्जाम में यह इसका क्वेश्चन आता है, यह इम्पोर्टेंट है और आना ही आना है। इसका ऑप्शन ट्रैमल होता है, जो कि मैं बता दूं तो एक आपका बीम होता है और इसमें दो नुकीला होता है और इससे आपका सर्कल बड़ा लेने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो ये था आपका करेक्ट आंसर बी ट्रैमल। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आ चुका है 189, शियरिंग करते समय सीट धातु के नीचे की तरफ बर क्यों बन जाता है? तो शियरिंग जब करते हैं तो सीट धातु के नीचे बर क्यों बन जाता है? तो 189 का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक्सेसिव क्लियरेंस, अत्याधिक क्लियरेंस के कारण, ऑप्शन डी करेक्ट है। 190 का आ चुका है, एक भाग एक्स का नाम क्या है? तो इसमें जो चिन्हित भाग एक्स है इसका नाम क्या है? तो यहाँ पे जो आपका इंकित किया गया है इसका देख सकते हैं, ये इसका पूछ रहा है क्या नाम है। तो वन आपका 90 का मैं बता दूं तो वो है आपका क्लैंप जो कि बांधने वाला है। उसके बाद से 191 का क्वेश्चन का आंसर का आ चुका है, सीट मेटल कार्य में ग्रोवर का उपयोग क्या है? तो सीट मेटल कार्य में ग्रोवर का क्या उपयोग है? तो इसका सी है सीम को क्लोज, यानी कि क्लोज ऑफ सीम। उसके बाद से 192 आ चुका है आपके सामने, हल्की असेंबली के काम में कौन से रिवेट का इस ये प्रयोग में दोष है? तो कौन सा रिवेट का दोष है? तो इसमें बता दूं मैं आपको कि हल्की असेंबली में कौन से रिवेट का प्रयोग किया जाता है? तो 192 का आपका करेक्ट आंसर है कोनिकल हेड रिवेट, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट है। उसके बाद से 193 आ चुका है, रिवेट हेड के दूसरे छोर को बनाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो रिवेट हेड के दूसरे छोर को बनाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो इसका मैं बता दूं रिवेट स्नैप का उपयोग किया जाता है, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट है। उसके बाद से 194 आ चुका है, सीट मेटल वर्क में इस नॉच का क्या नाम है? तो इस नॉच का क्या नाम है जो कि सीट मेटल वर्क में प्रयोग होता है? तो यह आपका स्क्वायर नोच है, आपको दिख भी रहा होगा फिगर में, ऑप्शन सी इसका करेक्ट है जो कि स्क्वायर नोच है। उसके बाद से 195 आ चुका है, पैनल बीटिंग को होलो करने के लिए किस प्रकार के मैलेट का उपयोग किया जाता है? तो इसमें बोसिंग मैलेट का प्रयोग किया जाता है, यानी कि ऑप्शन डी इसका करेक्ट है। उसके बाद से आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है 196, जो कि इस रिवेटिंग में क्या दोष है? तो इस रिवेटिंग में दोस्तों क्या दोष है? तो इसमें आपको बताना है कि यह रिवेटिंग जो की गई है उसमें दोष क्या है। तो इसमें मैं बता दूं ऑप्शन नंबर आपका जो कि करेक्ट होगा ऑप्शन डी प्लेट और होल के सीध में नहीं है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट है। उसके बाद से 197 आ चुका है, एक पक्ष के साथ एक सर्कल के चाप को बनाने के लिए किस स्टेक का उपयोग किया जाता है? तो 197 का करेक्ट हो जाएगा आपका इसमें option number C half moon stake का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद से 198 का आ चुका है आपके सामने, जो कि इस सीट सीट मेटल वर्क में इस सहायक टूल का नाम क्या है? तो सहायक टूल का नाम आपको बताना है। फिगर मैं दिखा दूँ, फिगर आपके सामने आ चुका है। ये है आपका जो कि इसका नाम बताना है दोस्तों। तो इसका नाम है, आप देख सकते हैं इसमें दे रखा है ऑप्शन नंबर फोर्थ वाला, जो कि round bottom stack, option D correct है। उसके बाद से 199 क्वेश्चन आ चुका है आपके लिए, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सीट मेटल में इस ज्वाइंट का क्या नाम है? तो सीट मेटल में इस ज्वाइंट का नाम है जो कि इसमें डबल ग्रूव ज्वाइंट है, यानी कि double groove joint, option D correct है। उसके बाद से इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आ चुका है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, स्निप की अधिकतम कटिंग क्षमता क्या है? तो स्निप की अधिकतम कटिंग क्षमता यानी कि कितना अधिक तक काट सकता है, कितने मोटे थिकनेस वाले को, तो ऑप्शन ए करेक्ट है, 1.2 mm थिकनेस काट सकता है। तो आज का यह 25 क्वेश्चन था पार्ट 8, यानी कि इससे पहले 7 वीडियो ऑलरेडी जारी हो चुके हैं, उनको भी देख लें, इसको भी देखें। केवल 10-10 मिनट का वीडियो है, बेस्ट आपको 25 क्वेश्चंस मिल रहे हैं, जो कि हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बेस्ट होगा दोस्तों। तो लास्ट तक देखें, हर एक क्वेश्चन का प्रैक्टिस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, नेक्स्ट 25 क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए बाय।